मोधी जी को कैसे सुनाई देगी देखो जी छे महीना तो लगने चाहिए कुम्मकण है जगे बेग में क्योंकि छे महीना सोता था कुम्मकण और जब जगता था छे महीने बाद तो मोधी जी खर्राटे ले रहे हैं आलामते निरंकुष आसन कर रहे हैं किसी को मानी नहीं रहे एसे से बेन बेटियों को बिन्वा मारने हैं जो पूरे वर्ल्ड में नाम करके आई तरंगा लेके ऐसे लपट के पूरा देश में नाम रोसन किया वो बेन बेटियां यहां सडकों पर सो रही है अभी तक यह अंदोलन को हलके में ले रही है अखिं नाना मुखें मीन बिचार कर रहा है अलगे में नहीं ले रही है यह अंवर सोच रहे हैं बिचार चल रहा है फल पल के लोग यहां लगे हैं जानी न जाए निसा चरम आया काम रूप के कारण आया तो आप क्या कहेंगे सरकार का जो रहा है बेटियां कोई साधान बेटियां थोड़ी है यह तो पूरे देश की बेटियां है और बेंड बेटी सब की बराबर है आज इन पर अत्याचार इतनी मतलब दबंग जो विदेशों से मेडल लेके आ रखी है ऐसी बेहन बेटियों पर अत्याचार है रह रहा है तो जनरल बेहन बेटी का क्या हाल होगा बताईए इनकी सरकार में जो इनका हाल कर रहे है जो ये देश की गोल्ड मेडलिस बेटिया है अगर ये धरने पर इतने दिन से बैटिया है और सरकार नहीं सुन रही है तो आम जनता का आम बेटियों का क्या है इसलिए नहीं रही है कि उन्होंने अपनी बात सचाई से रखी और सची बात उन्होंने कर दी जो कहा उन्होंने वो पक्का उनका सबूत के साथ पक्की बात हमने आँखों से देखी पूरे देश ने देखी वो कैसे उन्होंने कहा था कि बेटी पढ़ाओ और बेटी बचा जाए और हमसे बचाओ बाजबाब के इन्डे मवालियों और यह बात उन्होंने तुन आ रही हैं कि यह जुट बोलते हैं यह जुट बोलते हैं यह तो सची बोलते हैं इस अच्छी को कैसे सुनाई देगी लेखो जी च्छे महीना तो लगने चाहिए कुम्मकंड है जगबेग में क्योंकि शे महीना सोता था कुमकंड और जब जगता था शे महीने बाद तो मोदी जी खराटे ले रहे हैं और हम ते और वो करनाटक चुनाव परजार में भी हाँ वो फिल्मेकर को लाओ और च ठॉटू खचाओ अठार सत रहते हैं यहीं सोचते रहते हैं कि कल किस तरह का भोटू है धूत वशंट हरा राजय बाभव ओलीख़ पर अब आगे हैं तो बीडियू ओ जो कह देल बंडा सून ऑजम्त बटेढ सून हो कैutorory TWD चल रहा कि अंगादास है या जमनादास है कि कुछ भी पता नहीं चल राम को तो इतना बड़ा पहरूपिया देशगा नामंत्री हमने किसी भी देश में पूरे वर्ल्ड में नहीं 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 देखा न सुना पॉर्ल पर्टी पर्टी पर यह अरोप होता या किसी आम आदमी पर पर सांस को जबाब नहीं आया वह संती मैठी है कि उन्हों ने अपना जमीर बेच दिया उनका जमीर मर गया है और वो गुलाम हो गई कि क्या आगे में दिल्ली पुलिस ने जो कारवाई किया जो जो कारवाई उनको ब्रिज भूशन शरन पर करनी चाहिए वो का खिलाडियों का मनोबल तोड़ने पर कर रही है ने दिल्ली पुलिस ने कोई सराब पराप भी किसी ने थोड़ी बहुत बत्तिमीजी कर दिया पुल अगर को याम लड़की होगी तो वो कैसे इतना इतना एफट कैसे करेगी नहीं वो तो बिचारी मर जाएगी चुप चुपी रहे यही तो हम कह रहे हैं कि देखो कितनी बड़ी दादा करी है कि एक फाया दर्ज कराने के लिए सुपर्म कोर्ट जाना पड़ा और वो भी आप में हो रहा है यह पत्कार महोदे आप तो जानती है यह किसके दवाब में हो रहा है कि सुनी जी गबर के शोले फिलम देखी होगी आपने कि सबने ले गिए ना गबर के न भी भी थी न बच्चे थे लेकिन फिर भी लूटता था कि फिर भी लूटता था आगे क्या मतलब आपको क्या लगता कि अंदोलन कब तक चल चल सकता है या कब बोधी जी तक आवाज कब तक पहुंचेंगे और यहां ते जब तक वह कुम्मकरण जगेंगे नहीं चाहिए उनको हम को मदरा पिलानी पड़े चाहिए बैसा खिलाने पड़ें कम मकरण को लेकिन है डोल और संख मजारे बजाने पड़ें कम करण को हम जगा के ही मानें गे आदमियों को भीन enemy पूरे वर्ड में नाम करके आई तरंगा लेकर लपटके पूरा देश में नाम रोसन किया वह बहन बेटियां यहां सड़कों पर सो रही है इनको शर्म के मारे मर जाना चाहिए चुलू बर पानी में डूब के मर जाना चाहिए इस ब्रिजबूशन तो कह रहा है यह मनघनता रोप है यह राजनीतिक प्रेरितिया अंदोलन चल रहा है तो आप हाँ यह तो बात है है उनका पाप भोला है पाप का घड़ा भड़ चुका है रामन का नहीं होता, जिस T direct काल्ने का उसमें जाके बैठ गया सो, बगवान पर सुनने उनका गरधन कार दी उसकी, राहू और केतू हो गए, तो इनका उन्स zur चुखा है, अब ये ज्यादा दिन चलने वाले नहीं है विनेश फॉगाट जब मैडल लेकर आई थी तो मोदी जी ने उनको पहुचा है पर बुला के खा कि ये मेरे घर की बेटी है क्योंकि फोटो किचाना था ना वावा लूटनी थी ठीक है ना जब मैडल लाती है तब तो वो देश की बेटी हो जाती है और जब मैडल ले आई हो जब अपने हक की बात करोगे तो वो धर्म को जिंगरा थमाइदेंगे करें तुम्हें कि तुम्हें तो हिंदू हो मुसलमान हो तुम्हें एस ऐन और ऐसे करके वह बटबारा कर देंगे डिवाइट अंग्रेजों की जो डलोजी की नीती थी फूट डालो और राज करो यही उनका मक्सद है और यही उस मक्सद में वो काम्याब होते हुए आए लेकिन अब नहीं होगे अब जनता जा चुकी है वही तो वो कह रहे हैं कि एक राज्य का एक छेत्र का यह अंदोलन चल रहा है यह कोई घुष्राज्स का और वहां से आई है करना से तो यह है एक राज्य का को गया है पूरे भारत का है बैटियाँ यह पूरे भारत की वेटियां कोई नॉर्मल बेटियां नहीं है कि पूरे देश का नाम करने वाली बेटियां है और याद रखे सभी पूरे भारत के लोग बेहन बेटियां सब के घर में और कुछ लोगों से कोई अपील या सरकार लोगों से अपील या कि भीया पूरे देश के लोग यहां पर सांती कस्मी से लेके कन्या कुमारी तक एक है भाईचारा जिंदाबाद भाईचारा के हम लोग हैं जो भाईचारा को बढ़ावा देते हैं हम न तूटेंगे न विखरेंगे सब एक हैं हम और एक मिलके अवास देंगे तो सब लोग यहां आओ और बेटियों को जिस तरह से सामदाम सभी तरह से बेटियों को सहयो करो सपोर्ट करो और सरकार से मैं यह अपील करूंगा और दिल्ली पुल से अपील करूंगा कि अंदोलन को बढ़ने दें किसी को यहां आने से न रोके और सरकार को भी मैं यह दूंगा कि इस मामले को जल्दी से जल्दी इस आदमी को जेल में ड बिचार कर रहा है अलगे में नहीं ले रही है यह हम और आप सोच रहे हैं बिचार चल रहा है फल पल के लोग यहां लगे हैं जानी न जाए निसाचर माया काम रूप के कारण आया तो कुछ निसाचर भी है जो उनकी माया समझ में नहीं आ रही वो किस काम से आया है एजी भे लेने क्यों दिये दसकंदर मुखेमें उन्हें अलग छोड़े हुए है वेद लेकिया चलो है अगर नहीं तक कारवाई की कुछ ना कुछ कारवाई के लिए नहीं वह है कि इधर इदर गरे तो खाई और इधर गरे तकुवा तो वह बीच में सोच रहें कि अब करें तो करें क अगर जे तो आपक वामत वाई तो गे गरत वाई तो वो उस तरह से वो राकम अजय जो प्रॉप है आए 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 झाल झाल